Good evening to all of you. सभी लोगों का eureka के प्लेटफॉर्म पर स्वागत है। मैं सुदीप कुमार श्रीवास्तव, आपका बायोलॉजी का फैकल्टी। स्टूडेंट्स, हम लोग पिछली क्लास में Animal Kingdom के कुछ क्वेश्चंस को लेकर के आपके समक्ष उपस्थित हुए थे। उसके आपसे कहा था कि उसके आंसर दीजिए, आप लोगों ने इसके आंसर्स दिए भी थे। और आज हम लोग उसी का Animal Kingdom का ही दूसरा पार्ट है, इसमें कुछ और बेहतरीन क्वेश्चंस आपके लिए लेकर के आए हैं। ये ऐसे क्वेश्चंस हैं जो एग्जाम में लगातार पूछे जाते हैं और अगर आपकी तैयारी वास्तव में है तो ऐसे क्वेश्चंस हमेशा आपके टिप पर होने चाहिए। अगर इन प्रश्नों का उत्तर आप इजीली दे पा रहे हो, इसका मतलब यह है कि आप सही रास्ते पर चल रहे हो, आपका कॉन्सेप्ट भी क्लियर है और आप अपनी तैयारी एक अच्छे लेवल पर पहुंचाने के लिए आप अपने आप को तैयार कर रहे हो। तो हम, मेरा उन सभी एस्पिरेंट से कहना है कि जो भी DSSB, TGT, PGT तैयारी कर रहे हों, ऐसे क्वेश्चंस को जरूर सॉल्व किया करें और इसके जो ये लिंक है इसको आप अपने फ्रेंड्स को भी शेयर कीजिए, जिससे कि वो भी इसका बेनिफिट ले सकें। तो जल्दी से सभी लोग क्लास में आ जाइए आज। तो,
माइक माइक से ले।
तो आइए हम लोग शुरू करते हैं। आज का ये पहला क्वेश्चन आपके सामने लेकर के आते हैं। पहला क्वेश्चन हमारे सामने आज कहाँ चला गया है?
ये भी कुछ इसको
अच्छा, इधर। पहला क्वेश्चन आपके सामने है, ब्लैंक है, dash is the name of the dried skeleton, dried skeleton of the Venus flower basket. Venus flower basket का जो है उसका जो वैज्ञानिक नाम है वो क्या है, साइंटिफिक नेम वो क्या है? यूप्लेक्टिला, यूस्पॉन्जिया, ल्यूकोसोलेनिया या स्पॉन्जिला। जल्दी से इसका सही आंसर दीजिएगा कि इनमें से किसका जो है वो नाम है Venus flower basket. Euspongia, Euplectella, Leucosolenia या स्पॉन्जिला। जल्दी से इसका आप आंसर दीजिए, जल्दी से फटाफट आंसर दीजिए। इसका क्या आंसर होगा? वीनस फ्लावर बास्केट किसे कहा जाता है? वीनस फ्लावर बास्केट किसे कहा जाता है? इसका जल्दी से आप फटाफट आंसर दीजिएगा। वीनस फ्लावर बास्केट किसे कहा जाता है?
यूप्लेक्टिला, यूस्पॉन्जिया, ल्यूकोसोलेनिया या स्पॉन्जिला। तो आपको पता है, बहुत बढ़िया आंसर दिया श्वेता विक्रांत जी ने। यूप्लेक्टिला को हम लोग वीनस फ्लावर बास्केट कहते हैं। बिल्कुल विराज चौधरी जी ने भी दिया है, वीनस फ्लावर बास्केट के नाम से हम लोग जानते हैं, वीनस फ्लावर बास्केट। वहीं पर यू स्पॉन्जिया को हम लोग क्या कह देते हैं? बाथ स्पॉन्ज के नाम से जानते हैं, बाथ स्पॉन्ज के नाम से जानते हैं। ल्यूकोसोलोनिया जो होता है ये एक प्रकार का सिमेट्रिकल, जनरली जो स्पॉन्ज होते हैं वो एसिमेट्रिकल होते हैं, ल्यूकोसोलोनिया क्या होता है, ये एक प्रकार का सिमेट्रिकल होता है। और स्पॉन्जिला जो होता है वो एक फ्रेश वाटर है, क्योंकि बाकी जो आपके स्पॉन्ज होते हैं वो मराइन होते हैं, स्पॉन्जिला जो है वो फ्रेश वाटर होता है। बहुत बढ़िया, तो ये पहला आंसर हो गया आपका। सेकंड क्वेश्चन आपके सामने है, member of phylum Porifera are, members of phylum Porifera are mostly fresh water animal but few are marine entities, mostly marines animals but few are fresh water entities, exclusively fresh water animal, exclusively marine animals. तो आपको बताना है कि पोरीफेरा को इसमें हम कहां रखेंगे, जल्दी से दीजिएगा। पोरीफेरा इनमें से कहां पे आएगा इन चारों ऑप्शंस में? श्वेता जी ने कहा है D, exclusively marine animal. Porifera के बाद बेटा हो रही है श्वेता जी, मैंने अभी कहा कि स्पॉन्जिला क्या है, फ्रेश वाटर है। तो अगर एक भी एग्जाम्पल अगर फ्रेश वाटर का हो गया तो उसको हम एक्सक्लूसिवली नहीं कह सकते। एक्सक्लूसिवली का मतलब हो गया कि कोई भी एनिमल फ्रेश वाटर में न पाया जाता हो। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा आपका, बी हो जाएगा। बहुत बढ़िया, श्वेता विक्रांत जी ने इसका आंसर बी दिया है। पीपी मेंदवाल जी ने इसका आंसर ए दे दिया है, गलत है। मोस्टली मेराइन होते हैं। जब आप पहली लाइन पढ़ेंगे एनसीईआरटी में तो पहली लाइन यही लिखी हुई है कि स्पॉन्ज क्या होते हैं, मोस्टली मेराइन होते हैं but few are fresh water, जैसे स्पॉन्जिला। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, बी ऑप्शन हो जाएगा। मोस्टली मेराइन एनिमल होते हैं, few are fresh water entities होते हैं पोरीफेरा के। ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट होता है कॉलर्ड यानी कि कॉलर पाया जाएगा, कॉलर पाया जाता हो, फ्लैजिलेटेड सेल हो, that cover large part of the inner chamber of sponge helping water circulation to continue, और पोरोसाइट, कोइनोसाइट, अमीबोसाइट या पीनोसाइट। बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है, बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है कि जो आपके स्पॉन्ज में वाटर कैनाल सिस्टम होती है जिसको वो फैसिलिटेट करता है, वो सेल कॉलर सेल होती है, फ्लैजिलेटेड होती है, और जो क्या करती है स्पॉन्जोसील की इनर लेयर एक क्या करती है उसकी लाइनिंग बनाती है, लाइनिंग ऑफ द स्पॉन्जोसील। उसका नाम क्या है, उस सेल का नाम क्या है, जल्दी से आंसर दीजिएगा। बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है, उसका नाम क्या है। जैसे आप देखेंगे यहां पर ये जो लेयर होती है यहां पर, ये एक तो ये आउटर लेयर हो गई और एक क्या होती है अंदर इनर लेयर होती है। इनर लेयर जो होगी ये एक स्पेशल टाइप की सेल से बनी होती है और ये सेल्स कैसी होती हैं, फ्लैजिलेटेड होती हैं। सीलिया इसमें होती हैं, इसमें क्या होंगी, फ्लैजिला होते हैं ये। और ये क्या करते हैं, बीच का जो स्पॉन्जोसील होता है उसकी लाइनिंग बनाते हैं और वाटर कैनाल सिस्टम को ये क्या करता है, फैसिलिटेट करता है। वो सेल कौन सी होगी, तो वो सेल का नाम होगा कोइनोसाइट्स। आपको पता है कि स्पॉन्ज में दो लेयर्स होती हैं, कोइनोडर्म इनर लेयर और पिनाइकोडर्म आउटर लेयर। पिनाइकोडर्म जो होता है वो पोरोसाइट से बनी होती है और कोइनोडर्म जो होती है वो कोइनोसाइट से बनी होती हैं। कोइनोसाइट जो होती हैं वो कॉलर शेप्ड होती हैं, फ्लैजिलेटेड होती हैं और स्पॉन्जोसील की इनर लाइनिंग को बनाती हैं जो वाटर कैनाल सिस्टम को फैसिलिटेट करती हैं। तो इनको ध्यान रखिएगा। अमीबोसाइट्स जो होती हैं वो डिफरेंट टाइप की होती हैं, उसमें एक टोटीपोटेंट होती है, एक फूड की गैदरिंग करती है, स्टोरेज करती है, एक जो होती है वो आपका स्पिक्यूल्स बनाती है, एक आपका जो होता है वो डिफेंस का काम करती है, एक आपके स्पॉन्जिन फाइबर बनाने का काम करती है। तो अलग अलग प्रकार की हो जाती हैं। पिनाइकोसाइट जो होती है आउटर लेयर होती है उसकी। तो आप यहां पर देखेंगे कि इसका आंसर क्या हो जाएगा, कोइनोसाइट्स हो जाएंगी। तो ये कोइनोसाइट्स के बारे में बताया गया है। क्लियर? नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, this does not belong to phylum Coelenterata. इनमें से कौन सा सीलेंट्रेटा फाइलम में नहीं आता है? बहुत ही आसान क्वेश्चन है, बहुत ही आसान क्वेश्चन है, इसका आंसर तो सभी लोग देना चाहिए। This does not belong to phylum Coelenterata. इनमें से कौन सा सिलेंट्रेटा फाइलम में को बिलोंग नहीं करता है? Sea cucumber, sea feather, sea pen, sea fan. जल्दी से आंसर दीजिएगा। इनमें से कौन सा फाइलम सिलेंट्रेटा को बिलोंग नहीं करता है? जल्दी आंसर दीजिए इसका।
श्वेता विक्रांत जी ने बी कहा है। बेटा बी गलत आंसर है इसका, क्योंकि आपने सी कुकुम्बर पढ़ा होगा। सी कुकुम्बर को हम लोग क्या कह देते हैं? लैल्ट्रेन ऑफ द अरिस्टोटल। और वो किसमें आता है? इकाइनोडर्मेटा में आता है, इकाइनोडर्मेटा में आता है। तो सी कुकुम्बर जो होता है ये इकाइनोडर्मेटा का है। ये किसका है? ये इकाइनोडर्मेटा फाइलम का है। और बाकी तीनों जो ये हैं ये सीलेंट्रेटा के हैं। बाकी तीनों किसके हैं? ये सीलेंट्रेटा के हैं। इसलिए इसका आंसर क्या हो जाएगा? सी कुकुम्बर हो जाएगा। इसका आंसर क्या हो जाएगा? सी कुकुम्बर हो जाएगा। तो सी कुकुम्बर जो है ये आपका इकाइनोडर्मेटा का एनिमल है। हम आगे पढ़ेंगे। हमको ये पता था कि सी फेदर हो गया, सी फैन हो गया, सी पेन हो गया, these are examples of Coelenterata. और आपका जो सी कुकुम्बर है ये किसका है? ये आपका इकाइनोडर्मेटा का है। इसको आपको ध्यान रखने का। Next question, a coelenterate that is commonly referred to as fresh water polyp is. इनमें से कौन सा जो है वो फ्रेश वाटर पॉलिप कहलाता है? मैंने आप लोगों ने इसका क्लासिफिकेशन पढ़ा होगा। इसका जो सिलेंट्रेटा का जो क्लासिफिकेशन है वही बेस्ड है, पॉलीमॉर्फिज्म पे बेस्ड है। क्लासिफिकेशन हाइड्रोजोआ, स्काइफोजोआ, एंथोजोआ। तो हाइड्रोजोआ मतलब जिसमें पॉलिप या तो केवल पॉलिप पाया जाए या पॉलिप और मेडुसा दोनों पाए जाएं। जैसे हाइड्रा में केवल पॉलिप और ओवेलिया में पॉलिप मेडुसा दोनों पाए जाएंगे। ऐसे ही स्काइफोजोआ में केवल मेडुसा पाया जाएगा, जैसे आपका जेली फिश हो गया। और एंथोजोआ में केवल पॉलिप पाया जाएगा, जैसे आपका साइकॉन हो गया, लिम्फोसोलिनिया हो गया। तो यहां पे पूछ रहा है कि फ्रेश वाटर पॉलिप जो है वो किसका एग्जाम्पल है। श्वेता सिंह ने इसका आंसर सी दिया है, बहुत बढ़िया, सही आंसर है इसका। इसका आंसर क्या है आपका? हाइड्रा ही जो है, बाकी इनमें क्या होता है? पॉलिप मेडुसा पाया जाता है। फैसिलिया में इसमें केवल पॉलिप पाया जाता है, और ऑरेलिया में क्या होता है? इसमें पॉलिप और इसमें केवल मेडुसा पाया जाता है। ऑरेलिया में केवल मेडुसा, हाइड्रा में केवल पॉलिप, फैसियोला में क्या पाया जाएगा? फैसियोला में आपका पॉलिप और मेडुसा दोनों पाए जाएंगे, और ओवेलिया में पॉलिप और मेडुसा दोनों पाए जाते हैं। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा आपका? हाइड्रा हो जाएगा। बहुत सही आंसर।
नेक्स्ट की बात करते हैं। Identify the characteristics of acoelomate. Acoelomate का कैरेक्टरिस्टिक्स क्या होता है? एसिलोमेट का कैरेक्टरिस्टिक्स क्या होता है? Absence of mesoderm, absence of brain, coelom that is incompletely lined with a mesoderm, solid body without a cavity surrounding internal organs. इनमें से कौन सा कैरेक्टर है जो एसिलोमेट को क्लियर कट शो करता है? एसिलोमेट क्या होगा? जल्दी से आंसर दीजिएगा। एसिलोमेट क्या होगा? कुणाल मिश्रा जी के सर अगर नोट्स सारा पढ़ लें तो पूरा ना हो जाए? बिल्कुल बेटा, सारा पूरा हो जाएगा। मेरी क्लास में अगर आप रहेंगे, मेरी क्लास को अगर आप नोट करते जाएंगे तो उससे बाहर कोई क्वेश्चन नहीं आएगा, क्योंकि मैं उसको कई एनसीईआरटी तो फॉलो करता ही करता हूं, उसके अलावा जो और हायर एजुकेशन की बुक्स हैं उनसे जोड़ करके मैं आपको पढ़ाने का प्रयास करता हूं। बस आप थोड़ा मन से और कंसंट्रेट होकर पढ़ें चीज़ों को, है ना, तो चीज़ें आपके दिमाग में बैठेंगी, आप बेहतरीन कर पाओगे। तो identify the characteristics of the acoelomate. तो आपको ये पता है कि एसिलोमेट का मतलब होता है, जैसे पेन है आपकी, पेन में जो आप रिफिल डालते हो तो रिफिल जो है वो आपकी क्या हो गई, एलिमेंट्री कैनाल हो गई मान लीजिए, ऑर्गन्स हो गए सारे जो हैं, और जिसमें वो पेन रिफिल जो रखी हुई है वो जो कैविटी है उसको हम लोग क्या कह देते हैं, उसी को हम लोग सीलोम कह देते हैं। तो जिनमें वो कैविटी नहीं है उसमें पेन नहीं जाएगी। तो इसलिए आपको ध्यान रखिए सॉलिड बॉडी होगी चाहिए विदाउट कैविटी, उसको हम लोग क्या कहेंगे, एसिलोमेट कहेंगे। और सिलोमेट और स्यूडो में क्या हो जाएगा, कैविटी बनेगी तो, लेकिन मीजोडर्म जो होगा उसको जगह जगह पर क्या करेगी, लाइंड अप कर लेगी। कंप्लीटली मीजोडर्म जो है सीलोम को लाइंड अप नहीं करती है। जब मीजोडर्म कंप्लीटली सीलोम को लाइन लाइन अप कर लेती है, घेर लेती है, तो उसको हम लोग क्या कह देते हैं, यूसिलोमेट या कंप्लीट सिलोमेट कहते हैं। तो प्लेटी हेलमिन्थीज में स्यूडोसिलोमेट पाया जाता है, उससे पहले के जो एनिमल होंगे वो एसिलोमेट होते हैं और उसके बाद के जो एनिमल होते हैं वो सिलोमेट होते हैं। तो इसको आपको ध्यान रखना होगा, ठीक है। तो ये इसका आंसर हो जाएगा। नाइन टेन में मैंने कुछ नहीं पढ़ा, कोई बात नहीं, जब जागो तभी सवेरा। अब अगर आपका मन है कि पढ़ने का तो आप पढ़ सकते हैं, ठीक है, कोई ऐसा नहीं है कि आपने नहीं पढ़ा तो नहीं पढ़ सकते हैं। पढ़ाई जो है ये ये हमारे जो आ, क्या कहते हैं, जो हमारा मन है और हमारा जो सेंस है, जो इंद्रियां हैं, उसका उससे मतलब इसका नहीं है। इसीलिए हमको पढ़ाई में मन नहीं लगता है, क्योंकि इंद्रियों को और हमारे जो माइंड को मन उसमें लगता है जो नेचर में चीज़ें जो नहीं हो रही हैं या हो रही हैं लेकिन उनसे बहुत ज़्यादा हमको मतलब नहीं है, जो हमारे लिए यूज़फुल नहीं है। जैसे भूख लगना, प्यास लगना, खाना खाना और बाकी चीज़ों को करना, ये सब क्या है, ये मन से होता है। पढ़ाई का जो संबंध होता है वो हमारे होता है अवचेतन मन से, कॉन्शियस माइंड से होता है। तो अगर आप अपने कॉन्शियस माइंड को अगर आप जागृत कर लेते हैं मेडिटेशन से या योगा से, तो आपके पढ़ाई में मन लगेगा। अगर आप केवल अपने मन से पढ़ना चाहेंगे, अपने इंद्रियों से कहेंगे, सेंस ऑर्गन्स को आप कहेंगे हम पढ़ें, तो पढ़ने का मन नहीं लगेगा। आप जैसे पढ़ने बैठेंगे कोई ना कोई आपको काम याद आ जाएगा कि ये काम नहीं किया है, वो काम नहीं किया है, और फिर वो काम में लग जाओगे, मन आपको भटकाता रहेगा। तो जब तक आप पढ़ाई का दारोमदार, पढ़ाई का जो आपने तंत्र है, अगर उसका डोर, उसकी उसकी जो रस्सी है, उसको अगर आपने मन को दे रखी है तो आप नहीं पढ़ पाओगे। मन से छीन करके आप उसको अपने कॉन्शियस माइंड को दे दो, फिर आपको देखोगे आप दिन दूनी रात चौगुनी तैयारी करना शुरू कर दोगे, आपके अंदर एनर्जी आना शुरू हो जाएगी। ये करके देखना, ये मेडिटेशन से आएगा, योग से आएगा, दोनों करिए और उसे देखिए कि आपके अंदर पढ़ने का मन लगेगा, आप कंसंट्रेट अपने आप को फील करोगे, आप पढ़ने बैठोगे, आपका मन नहीं भटकेगा और चीज़ें आपको याद हो शुरू जाएंगी और आपको लगेगा कि हम और पढ़ें और पढ़ें। इस चीज़ को आपको ध्यान रखिए। नेक्स्ट है, अच्छा ये वाला हो गया था, हाँ, which of the following combination is incorrect, इनमें से कौन सा कॉम्बिनेशन इनकरेक्ट है? नीमेटोडा, राउंड वर्म, स्यूडोसिलोमेट। तो नीमोटोडा जो होते हैं प्लेटीहेलमिन्थीज, उसमें राउंड वर्म आ जाएंगे और वो स्यूडोसिलोमेट होते हैं, एकदम सही है। कैलकेरिया, कैलकेरिया किसमें आ जाता है आपका? ये जो होता है, आ, ये जैसे आपका जब आप आ, उसको क्या कहते हैं, स्पॉन्ज को जब आप क्लासिफाई करते हो तो उसमें कैलकेरिया आ जाएगा। तो कैलकेरिया जो आ जाएगा उसमें गैस्ट्रोवैस्कुलर कैविटी तो हो, हो सकती है, पर सीलोम नहीं होता है, क्योंकि सीलोम की शुरुआत कहां से होती है? एस्केलमिन्थीज से होती है। तो ये हमको गलत लग रहा है। इकाइनोडर्मेटा में सीलोम प्रेजेंट होता है और बायलेटरल सिमेट्री होती है, ये भी आपको ध्यान रखिएगा। और एक चीज और ध्यान रखिएगा, इकाइनोडर्मेटा के जो लार्वा होते हैं उसमें जो सिमेट्री होती है वो रेडियल होती है। उसमें सिमेट्री कैसी होती है?
रेडियल होती है, लेकिन एडल्ट में जो सिमेट्री हो जाती है वो कैसी होती है? वो बाइलेटरल हो जाती है। प्लेटीहेलमिन्थीज में गैस्ट्रोवैस्कुलर कैविटी पाई जाएगी, फ्लैट वर्म होते हैं और एसिलोमेट होते हैं। ये आपको ध्यान रखना है। इसमें थोड़ा सा इसमें हमको गलत लग रहा है, क्योंकि प्लेटीहेलमिन्थीज जो होते हैं वो आपके कैसे होते हैं? वो आपके एसिलोमेट होते हैं, सॉरी स्यूडोसिलोमेट होते हैं, स्यूडोसिलोमेट होते हैं। तो ये आंसर, ये क्वेश्चन थोड़ा सा गड़बड़ है, इसको आप ध्यान दीजिएगा, है ना, क्योंकि प्लेटोहेलमिन्थीज जो होता है वो स्यूडोसिलोमेट होता है और नीमो, नी, नीमेटोड जो होता है, तो अगर हम यहाँ पे ये करें कि इनमें से कौन सा इनकरेक्ट, कौन सा करेक्ट है, तो इसका आंसर आपका क्या हो जाएगा? सी हो जाएगा। तो इसको हम भी छोड़ देते हैं, बिल्कुल कह रहे हैं coelom is absent in sponge, तो स्पंज में एब्सेंट होता है, तो इस क्वेश्चन को हम लोग हटा देते हैं, इसको थोड़ा सा समझ, समझाएँगे आपको बाद में। Cnidaria is characterised by, Cnidaria जो होता है उसका मेन कैरेक्टरिस्टिक क्या है? Tissue level organisation, nematoblast, coelenteron, all. Cnidaria के जो एनिमल होते हैं उनमें कौन कौन से कैरेक्टर्स होते हैं? तो निडेरिया यानी कि सिलेंट्रेटा, तो सिलेंट्रेटा में क्या होता है? टिश्यू लेवल ऑर्गेनाइजेशन होता है, एकदम सही है। उसमें निमेटोब्लास्ट पाए जाते हैं, स्टिंग सेल्स पाई जाती हैं, ये भी एकदम सही है। सिलेंट्रॉन, उसकी जो कैविटी होती है सिलेंट्रॉन पाए जाते हैं, यानी कि तीनों करेक्टर सही हैं निडेरिया के बारे में। तो श्वेता जी ने कहा इसका आंसर डी है और एकदम सही आंसर है ये। इसका क्या होगा? डी होगा। यानी कि निडेरिया में टिश्यू लेवल ऑर्गेनाइजेशन होता है, नीमेटोब्लास्ट पाए जाते हैं जिसको हम लोग नीडोब्लास्ट कहते हैं, स्टिंग सेल्स कहते हैं। बिल्कुल। प्लेटीहेलमिन्थीज जो होता है वो आपका कैसा होता है? आ, मनु जी कह रही हैं कि प्लेटीहेलमिन्थीज जो होते हैं वो एसिलोमेट होता है। वही मैंने उसको क्वेश्चन को हटा दिया है, उसमें वो इनकरेक्ट पूछ रहा था तो इनकरेक्ट दो उसमें आ रहे थे, है ना, तो उसको हम लोग बाद में देख लेंगे। तो ये हो गया इसका आंसर। नाइन्थ को, नाइन्थ क्वेश्चन है flat worms are, flat worm कैसे होते हैं? डिप्लोब्लास्टिक, ट्रिप्लोब्लास्टिक, मोनोब्लास्टिक या none of these. Flat worm कैसे होते हैं? फ्लैट वर्म कैसे होते हैं? कौन आंसर देगा इसका?
फ्लैट वर्म जो होते हैं वो ट्रिप्लोब्लास्टिक होते हैं, बिल्कुल सही है। मीजोडर्म, एक्टोडर्म और एंडोडर्म ट्रिप्लोब्लास्टिक होते हैं। जर्म लेयर जो होते हैं इसमें तीन लेयर होती है, ट्रिप्लोब्लास्टिक होता है। फ्लैट वर्म कैसे होते हैं आपके? ट्रिप्लोब्लास्टिक होते हैं, बिल्कुल सही आंसर है। फ्लैट वर्म्स कैसे होते हैं? ट्रिप्लोब्लास्टिक होते हैं। तो जैसे आपने पढ़ा होगा कि नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाते हैं हम लोग। Regeneration is best show by the flatworm. Regeneration जो होता है सबसे ज्यादा किसमें, सबसे बेहतरीन रीजनरेशन जो होता है वो किसमें दिखता है? कुणाल सर लिविंग वर्ल्ड में और टेस्ट होंगे। टेस्ट बेटा होते रहेंगे, टेस्ट की चिंता मत कीजिए, टेस्ट लगातार आपके होते रहेंगे, टेस्ट लगातार होते रहेंगे। Regeneration is best shown by flatworm. किस फ्लैट वर्म में सबसे बढ़िया प्रकार का रीजनरेशन होता है? तो आपने देखा होगा इसका नाम, इस ये वाला देखा होगा आपने, ये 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 एनिमल आपने देखा होगा। इसको कहीं से भी काट देंगे, यहां से काटेंगे, यहां से काटेंगे, तो क्या होगा, जितना काटेंगे उतने साइज का क्या होगा, एक नया एनिमल बन करके तैयार हो जाएगा। तो जो प्लेनेरिया होता है, प्लेनेरिया ड्यूगेसिया, ये जो होता है इसमें सबसे बेहतरीन ऐसे फ्लैट वर्म है जिसमें सबसे बेहतरीन रीजनरेशन की क्षमता पाई जाती है, पुनर्जनन की क्षमता पाई जाती है। तो इसको आपको ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो ये था आज का हमारा important questions TGT science biology के Animal Kingdom से। नेक्स्ट क्लास में हम लोग फिर से बेहतरीन क्वेश्चंस लेकर के आएंगे, अलग-अलग फाइलम से होंगे, वो Animal Kingdom के ही होंगे। आप लोग पढ़ लीजिए और उसके क्वेश्चंस को देने का बेहतरीन प्रयास किया कीजिए, ठीक है। कॉन्सेप्ट को अगर आप क्लियर कर लेते हैं, कॉन्सेप्ट अगर आपका क्लियर है तो आप चीजों को जोड़ करके या आंसर अगर एग्जाम में प्रश्न पूछा जाता है कैसे भी घुमा के पूछेगा आप दे लोगे। अगर आप बुक को केवल पढ़ोगे, केवल पढ़ते रहोगे और आप जो लाइन लाइन लिखी है उसी को रटना चाहोगे तो आजकल जो क्वेश्चन बन रहे हैं वो एकदम शब्दशः नहीं बन रहे हैं, कहीं से लिंक करके या कहीं से उसको जोड़ तोड़ के बनाए जा रहे हैं। तो आपको कॉन्सेप्ट समझना है और उसके इंटरलिंकिंग करनी है। सीधे सीधे क्वेश्चंस आपके एग्जाम में कम मिलते हैं। तो आज के लिए इतना ही। Thank you, good night. Next class में हम लोग फिर मिलेंगे। बाय।